बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा पिछला टॉपिक एक Monetary Economics के सब्जेक्ट का ओवरऑल स्कोप और उसकी डेफिनेशन की हद तक था। अब हम जो आगे सीखने जा रहे हैं वो ये है कि Monetary Theory जो एक इम्पॉर्टेंट ब्रांच है या सब टॉपिक है Monetary Economics का, वो हम देखते हैं कि Monetary Theory किस चीज़ से डील करता है। चूँकि Monetary Economics की मेजर दो ब्रांचेज हैं, Monetary Theory और मॉनेटरी पॉलिसी। इन्हीं दो को मिला के हम कहते हैं ये Monetary Economics है। तो हम ये देखने जाते हैं कि आखिर Monetary Theory क्या चीज़ है। तो मैंने पहले लेक्चर में भी आपको आइडिया दिया कि Monetary Theory is basically defines our in the monetary economic or monetary theory we study the relationship between monetary variables and economic variables. तो Monetary Theory की डेफिनेशन जैसे जॉनसन ने की वो ये है कि क्वांटिटी ऑफ मनी आपकी इकोनॉमी में जितनी होगी, यानी कि टोटल मनी जो आपकी इकोनॉमी में अवेलेबल है उसका आपके इकोनॉमिक सिस्टम पे कितना इन्फ्लुएंस। इसी तरीके से एक और डेफिनेशन में हम ये देखते हैं कि जो आपकी Monetary Theory है वो किससे डील करती है। वो इससे डील करती है कि अगर आपकी इकोनॉमी में मनी सप्लाई चेंज कर दी जाए, मनी सप्लाई से मुराद ये है कि आपका जो स्टॉक अवेलेबल है मनी का, जो कि हम बड़ी डिटेल में बाद में डिस्कस करेंगे, उसको अगर चेंज कर दिया जाए तो फिर सवाल यह है कि वो आपके इकोनॉमिक सिस्टम में इकोनॉमिक एक्टिविटी पे, प्राइसेस पे या इस तरह के और वेरिएबल्स पे क्या इफेक्ट डालता है। इसी तरीके से हम ये भी देखते हैं कि जो आपकी मॉडर्न मॉनेटरी इकोनॉमीज हैं, मॉडर्न मॉनेटरी इकोनॉमी से ये मुराद है वो इकोनॉमी जो मनी पे डील करती है, जिसमें ट्रांजैक्शंस मनी के जरिए होती हैं। एक पहले इकोनॉमीज हुआ करती थी पुराने ज़माने में जिसमें मनी नहीं होती थी, वो नॉन मॉनेटरी इकोनॉमीज थी। तो Monetary Economics से ये Monetary Theory में हम ये देखते हैं कि जो आपकी मॉनेटरी इकोनॉमीज हैं जिसमें ज़्यादातर ट्रांजैक्शन या almost all transactions are done in money, तो money is medium is used as medium of exchange for all transactions. तो इस किस्म की इकोनॉमी फंक्शन कैसे करती है, इसी में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि why do people hold money, कि लोग अपने पास पैसे क्यों रखते हैं। जब पैसे के अलावा बहुत सारे और तरीके हैं एसेट रखने के और बहुत सारे मोड्स हैं, तो लोग अपने पास मनी क्यों होल्ड करना चाहेंगे। तो ये हम किस टॉपिक में डिस्कस करते हैं, Monetary Theory के अंदर। अब जो आपकी Monetary Theory है उसमें स्पेशली जो हम टॉपिक्स डिस्कस करते हैं वो तीन किस्म के हैं। उसमें सबसे पहले है मनी डिमांड की थ्योरीज, कि मनी डिमांड की थ्योरीज क्या क्या हैं।
तो मनी डिमांड की थेरीज में हम दो तरह की चीज़ें डिस्कस करेंगे। नंबर वन कि मनी की जो थेरीज हैं मनी डिमांड की, उनका ओवर टाइम एवोल्यूशन कैसे हुआ। पहले एक थेरी थी, फिर दूसरी आई, फिर तीसरी आई। और दूसरा हम ये भी डिस्कस करेंगे कि मनी डिमांड में हम कौन से इश्यूज डिस्कस करते हैं। अब अगर आप जाएं कि मनी डिमांड की थेरीज कौन सी हैं, इनमें क्वांटिटी थ्योरी ऑफ मनी थी, फिर कैम्ब्रिज अप्रोच आई, फिर उसके बाद लिक्विडिटी प्रेफरेंस थ्योरी आई केन्स की, फिर इन्वेंट्री अप्रोच आई, फिर उसके बाद फ्रीडमैन्स थ्योरी आई। तो ये एक एवोल्यूशन हुआ, step by step monetary theory आगे चलती गई। तो हम ये देखना चाहेंगे कि ये कैसे होती, कैसे ओवर टाइम इसमें एवोल्यूशन हुआ और उसमें क्या क्या है। इसमें हम इश्यूज के लिहाज से ये देखना चाहेंगे कि जैसे एक मैंने बोला एवोल्यूशन कैसे हुआ, दूसरा हम ये देखना चाहेंगे कि लोग मनी क्यों होल्ड करते हैं, तीसरा हम ये देखना चाहेंगे कि मनी जो है वो इंपॉर्टेंट क्यों है, और तीसरा ये है कि what determines amount of money held. आपके पास जितनी मनी आपने होल्ड की हुई है उसके पीछे कोई रीजन होगी, उसके पीछे कोई फैक्टर्स होंगे, उसके पीछे कोई इकोनॉमिक डिसीजंस होंगे। तो ये कोई मनी होल्डिंग का डिसीजन कोई आइसोलेशन में लिया गया डिसीजन नहीं है। तो चूंकि ये डिसीजन रिलेटेड है बाकी इकोनॉमिक डिसीजन से, तो हम ये देखना चाहेंगे Monetary Theory में कि ये किस डिसीजन पे कितना डिपेंड करता है। दूसरा Monetary Theory के अंदर हम क्या देखना चाहते हैं, हम ये देखते हैं कि रिलेशनशिप। अब रिलेशनशिप से पहले बात क्लियर कर लें कि मनी चेंज करने से बाकी इकोनॉमिक वेरिएबल जिनमें एम्प्लॉयमेंट है, प्राइसेस हैं या प्राइसेस का ग्रोथ रेट इन्फ्लेशन है, इनकम्स हैं या ओवरऑल प्रोडक्शन जीडीपी है, या विद इन प्रोडक्शन हम कोई एक सेक्टर ले सकते हैं जैसे लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग है, तो कोई भी इकोनॉमिक वेरिएबल जो है वो मनी या इंटरेस्ट रेट से कैसे इफेक्ट होता है। इसमें हम ये देखना चाहेंगे कि केन्सियन थ्योरी क्या कहती है, मॉनेटरिस्ट थ्योरी क्या कहती है, न्यू क्लासिकल थ्योरी क्या कहती है, न्यू केन्सियन थ्योरी क्या कहती है। ये सारी थ्योरीज हम डिस्कस करेंगे, लेकिन हमारा इशू एक ही होगा कि मनी न्यूट्रल है, यानी कि मनी के वेरिएबल्स पे इफेक्ट आते हैं या इफेक्ट नहीं आते, यानी कि मनी न्यूट्रल है या नॉन न्यूट्रल है। तीसरा इंपॉर्टेंट इशू जो हम Monetary Theory के अंदर डिस्कस करते हैं वो है transmission mechanism of monetary policy. अब transmission mechanism basically trace out करना है मनी के इफेक्ट को स्टेप बाय स्टेप, यानी कि सबसे पहले सेंट्रल बैंक ने एक वेरिएबल चेंज किया जैसे शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट, उससे लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट रेट कैसे चेंज हुआ, उससे लोगों ने, इन्वेस्टर्स ने अपने इन्वेस्टमेंट डिसीजन कैसे चेंज किए, उससे जो है वो फिर एग्रीगेट डिमांड कैसे चेंज हुई, अगर प्रोडक्शन नहीं चेंज हुई तो फिर उससे इन्फ्लेशन पे क्या इफेक्ट आएंगे। तो ये जो स्टेप बाय स्टेप इफेक्ट्स है मॉनेटरी पॉलिसी के, ये मॉनेटरी ट्रांसमिशन मैकेनिज्म कहलाता है। ये भी हम बड़ी डिटेल में पढ़ेंगे। Thank you.